हेलो एवरीवन, स्वागत है हमारे YouTube channel flavours of India में। आज हम बना रहे हैं सहजन का soup या moringa soup भी बोल सकते हैं। तो इसके लिए हम पहले सहजन को धो करके, साफ़ करके ऐसे टुकड़े में काट लिए हैं और इसको प्रेशर कुकर में हम डाल देते हैं इस तरह से काट करके। और इसमें दो ग्लास पानी हम ऐड करेंगे, दो लोगों के लिए है तो इसमें दो ग्लास पानी हम ऐड किए हैं और इसमें स्वाद के अनुसार हम नमक डालेंगे बस, और थोड़ी सी हल्दी, एकदम थोड़ी सी, थोड़ा प्याज, small size का प्याज है उसको रफली चॉप्ड किए हैं, और ये लहसुन है। अब हम इसको बंद करके चार विसल आने तक हम इसको पकाएंगे और इसको इस तरह से मैश करेंगे। चार विसल आने पे बिल्कुल अच्छे से पक जाता है और इसको ऐसे मैश करेंगे तो इसका जितना पल्प है सब बाहर निकल आएगा और इस तरह से हम इसको छान लेंगे। और छानने के बाद जितना इसका ये रेशे बचे हैं इसको हम फेंक देंगे और ये बिल्कुल soup बनाने के लिए रेडी है। अब हम पैन गरम करेंगे और इधर एक टीस्पून हम इसमें corn flour डाले हैं और उसमें ठंडा पानी से हम इसको घोल बनाएंगे। गर्म पानी डालने से ये लम्प्स पड़ जाते हैं, तो इसको हम ठंडा पानी से घोल बना लेते हैं पहले। इस तरह से बिल्कुल अच्छे से घुल जाना चाहिए। अब पैन को गरम कर लिए हैं और इसमें butter डाल देते हैं थोड़ा सा। थोड़ा सा इसमें लहसुन अदरक कूट करके डाल देंगे, एकदम थोड़ा सा ही। इसमें थोड़ा सा मटर डाल देंगे जो कि फ्रोज़न किया हुआ है, और थोड़ा सा हम इसमें कट किया हुआ प्याज ऐड करेंगे, एकदम थोड़ा सा, लगभग एक tablespoon बारीक कटा हुआ प्याज है और थोड़ा सा एक tablespoon के लगभग ही मटर है, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा नहीं बनाने, दो लोगों के लिए ही बनाना है। और मटर मेरा फ्रोज़न किया हुआ है तो इसको पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इस तरह से हम इसको रोस्ट कर लेंगे। ये बहुत ही हेल्दी soup है।
इस तरह से हम इसको फ्राई कर लेंगे और इसमें सहजन का पानी ऐड करेंगे। इसको हम चला लेते हैं और इसमें को उबलने तक हम छोड़ देते हैं। इसमें फिर वो घोल जो तैयार किए थे कॉर्नफ्लोर वाला, उसको हम धीरे से मिलाएँगे। इस तरह से पतला घोल है और इसको हम चलाएँगे इसको अच्छे से। इस तरह से ये बिल्कुल घुल गया है। अब इसको दो मिनट बस हम इसको उबालेंगे और फिर इसको हटा लेंगे। अच्छे से उबाल आने देते हैं इसमें। ये उबल चुका है और ये थोड़ा गाढ़ा भी हो गया है। ये इस तरह से ये बिल्कुल रेडी हो गया है soup. इस तरह से इसको गाढ़ा कर लेना है। अब हम इसको हटा लेते हैं। इसको हम बाउल में डालते हैं। अब हम इसमें काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे, जो कि बिल्कुल बारीक कूटा हुआ नहीं है, ये थोड़ा सा दरदरा कूटा हुआ है। और इसके ऊपर हम धनिया का पत्ता रखेंगे और तैयार है हमारा सहजन का soup, healthy and tasty. Thank you. अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। इस तरह से। और बना करके एक बार ज़रूर पीजिए सहजन का soup. Thank you.